लोकसभा चुनाव में कूद पड़े हैं मनीष कश्यप, क्या होगा इनका राजनीतिक भविष्य और चुनाव परिणाम कैसा होने वाला है। मनीष कश्यप को लग रहा था कि भारतीय जनता पार्टी से हमें टिकट मिलेगा, काफी भाग दौड़ भी किया, नेताओं के आगे पीछे भी घूमे और उनके लिए सब कुछ किया जो उन्हें अनिवार्य लगता था, किंतु टिकट नहीं मिला। अब मनीष कश्यप कूद गए हैं निर्दल प्रत्याशी के रूप में और अपने भाग्य आजमा रहे हैं। मनीष कश्यप पहले तो भारतीय जनता पार्टी से चाह रहे थे, बाद में लगा कि गठबंधन, महागठबंधन से भी अगर मिल जाएगा तो कोई बात नहीं है, हमें एनी how चुनाव लड़ना है, लेकिन कहीं से भी ऐसा हो नहीं पाया। मनीष कश्यप बिहार, सन ऑफ बिहार के नाम से जिसे जाना जाता है, मनीष कश्यप ने कम समय में काफ़ी शोहरत हासिल किया और राष्ट्रीय सोपान पर अपनी पहचान बनाई। मनीष कश्यप के नाम से आप सभी परिचित हैं। 25 मई को वहाँ चुनाव है और इनका लोकसभा क्षेत्र है पश्चिमी चंपारण। आज इस विषय पर हम चर्चा करने जा रहे हैं पश्चिमी चंपारण लोकसभा पर। चंपारण का नाम आते ही बापू की आकृति हमारे मानस पटल पर आ जाती है, जहां से उन्होंने आंदोलन का सूत्रपात किया था। जब चंपारण रेलवे स्टेशन पर वह पहुंचे थे तो किस तरह लाखों की भीड़ बापू का स्वागत करने के लिए पहुंच गई थी। उसी समय महात्मा गांधी, गांधी जी की आंखें खुल गई और चंपारण ही वह इलाका है जहां से उन्होंने कोट पैंट उतार करके और एक ही धोती को फाड़ करके दो टुकड़े में किया और फिर उसी को लपेटना शुरू कर दिया। एक झोपड़ी जिसमें तीन महिलाएं ऐसे देख रही थी। बापू की नजर गई। बापू ने कस्तूरबा से कहा, जा करके देखो भीतर की झोपड़ी का क्या हाल है, वह महिलाएं क्या चाहती हैं और कैसी दीन दशा है उनकी। कस्तूरबा गई। कुछ देर बाद रोते हुए लौटती हैं, आंखें सजल हैं, गला रुंध गया है, आवाज निकल नहीं रही है। उन्होंने बापू से बताया, झोपड़ी में तीन महिलाएं हैं, पहनने के लिए एक ही कपड़ा है। एक महिला कपड़ा पहनती है, निकलती है, जाकर के बाहर मजदूरी करती है, कुछ ले आती है। तब तक दो महिलाएं बिना वस्त्र के रहती हैं। फिर दूसरी महिला उसी वस्त्र को पहनती है, बाहर निकलती है, कुछ मेहनत मजदूरी करके ले आती है खाने पीने के लिए। फिर दो महिलाएं निर्वस्त्र हो जाती हैं, तीसरी महिला का नंबर आता है, वह उस वस्त्र को पहनती है। क्या सच्चाई है मुझे नहीं पता, लेकिन गरीबी इस कदर थी कि जब कस्तूरबा ने महात्मा गांधी से यह बात बताई तो उन्होंने कहा, हमें कपड़े पहनने का कोई अधिकार नहीं है। यही वह चंपारण है, हालांकि पश्चिमी चंपारण का वह इलाका जहां से मनीष कश्यप, असली नाम है इनका त्रिपुरारी कुमार तिवारी, और त्रिपुरारी के ऊपर जो आरोप लगा, वैसे तो कई मुकदमे दर्ज हैं, एनएसए तक है, यानी राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत मुकदमा दर्ज है, तमिलनाडु से लेकर के और आ, बिहार के पटना जेल तक मनीष का रहना हुआ। भगवा वस्त्र भी धारण किया, तेजस्वी इनके निशाने पर थे, ओजस्वी वक्ता के निशाने पर तेजस्वी। लेकिन यह लगा कि मनीष एक तरफा, कहीं यह लड़का एक तरफा नजर आ रहा है। शायद इसके मूल में यह रहा होगा कि हम इनको खुश कर लेंगे तो यह हमें टिकट देंगे। लेकिन इस त्रिपुरारी को यह नहीं पता था कि बड़े धोखे हैं इस राह में, बाबूजी धीरे चलना। यह बड़े कलाकार लोग हैं, पल में तोला पल में मासा पल में रंग बदलती है, जिसको चाहे पागल कर दे अपने हुस्न के जादू से इसके क्या, और फिर कैसे गोली मारे। इसको पूरा कर दीजिएगा, आप सभी जानकार हैं। तो इस मामले में जब तमिलनाडु के कुछ वीडियो आते हैं और यह बताया जाता है कि वहाँ के हमारे बिहार के मजदूरों को बड़ी मार मारा पीटा गया है और अपने ढंग से इस तरह का वीडियो किया जाता है, उस वीडियो पर काफ़ी बवाल मचा और लगा कि आग लग जाएगी। ऐसे में बिहार के डीजीपी और कुछ अधिकारी तमिलनाडु में जाते हैं। तमिलनाडु सरकार भी कहती है कि हमारे हमारी गवर्नमेंट पर इस प्रकार का आक्षेप लगाया गया है, मुकदमा बिहार में भी दर्ज होता है, मुकदमा तमिलनाडु में भी दर्ज होता है और मनीष कश्यप किस तरह से मनीष की गिरफ्तारी होती है इसे आपने देख लिया। मनीष के भीतर एक नेता का निवास है। मनीष की इच्छा है, सबकी इच्छा है, हमारी भी इच्छा है। अब किसी की दब गई है, किसी की उभर गई है और किसी को उचित प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा है, इसलिए असक्तम परम साधु कैसे है मुझे याद नहीं है। तो आ, मजबूरी का नाम महात्मा गांधी ऐसे लोग कहते रहते हैं, ऐसा मैं नहीं मानता। बहरहाल राजनाथ सिंह से मिलना हुआ मनीष कश्यप का, तमाम सिने जगत के अभिना अभिनेताओं से उनका उनकी अच्छी दोस्ती रही। सोनू सूद से लगातार दोस्ती बनी रही और सोनू सूद बिहार में भी आते हैं और कई जो फिल्म जगत की नामी गिरामी हस्तियां हैं उनके खिलाफ भी मनीष ने मोर्चा खोला और देखते ही देखते मनीष एक तरह से युवाओं की आवाज़ बन जाते हैं। लेकिन एक तरफा, एक तरफा का मतलब कि एक पक्ष नाराज होता है, एक पक्ष खुश होता है और फिर मनीष जाते हैं जेल में। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर मनीष की जमानत होती है। आइए, एक लंबी कहानी है, अब हम बात करते हैं जो मुकदमे हैं उसका अपने ढंग से निस्तारण होगा। मनीष कूद गए हैं चुनाव में। वैसे 2020 में भी उन्होंने चुनाव लड़ा था चनपटिया विधानसभा से और लगभग 9000 वोट मिले थे। 9000 वोट सामान्य नहीं है, एक बड़ा है उसको 9000 को आप कम से कम 90,000 समझिए। अगर निर्दल प्रत्याशी को 9000 मिलते हैं तो ये बड़ा मामला है। अब मनीष को जब टिकट नहीं मिला तो मनीष ने निर्दल प्रतिभाग किया और जो जहां टिकट चाह रहे थे, जहां उनका इलाका था, वहां के सांसद हैं संजय जायसवाल। संजय जायसवाल के बारे में अगर बात किया जाए तो 2009 से 2014, 2014 से 2019 और 2019 से अद्यतन वह भारतीय जनता पार्टी के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं। संजय जायसवाल के प्रति नाराजगी रही लोगों की, मनीष को यह लगा होगा कि इस नाराजगी का फायदा हमें मिलेगा और भारतीय जनता पार्टी को एनी how जिताऊ कैंडिडेट चाहिए और उसके मानक की मैं पूर्ति करता हूं, इसलिए भारतीय जनता पार्टी संजय जायसवाल को हो सकता है राज्यसभा में भेजे भेज दे, उनका टिकट काट दे और हमें टिकट मिलेगा। लेकिन मनीष की यह भूल थी। दूसरी तरफ महागठबंधन के प्रत्याशी हैं या कांग्रेस के विधायक मदन मोहन तिवारी। यदि देखा जाए तो मनीष ब्राह्मण समाज से आते हैं और यह मदन मोहन तिवारी अगर नहीं रहते तो इनकी बात कुछ बन सकती थी, लेकिन अब इधर मदन मोहन तिवारी महागठबंधन से आ गए हैं, ऐसे में मनीष के लिए एक संकट है। लेकिन मनीष अगर निर्णायक स्थिति में यानी सम्मानजनक ढंग से वोट अपने पक्ष में आ, आ, करने के लिए सफलता प्राप्त करते हैं तो मनीष का राजनीतिक भविष्य आगे ऐसा अच्छा रहेगा। लेकिन अगर वे इसमें फिसड्डी होते हैं तो फिर आ, उनके राजनीतिक भविष्य पर एक प्रश्न चिन्ह खड़ा होगा और किसी दल से किसी दल के लोग घास नहीं डालेंगे। एक चीज़ और है, नए लोग इस बात को नहीं जान पाते, वोट तो दल के पास है, चाहे जो कर लीजिए आप। हम यूपी की बात, विशेष रूप से हम उत्तर प्रदेश अन्य प्रांतों की बात हम नहीं करते हैं, लेकिन फिलहाल यूपी में चाहे आप नाक रगड़ करके दम तोड़ देंगे, सर फुड़वा देंगे, समाज के लिए खून बहा देंगे लोगों के लिए, तब भी लोग वोट नहीं देंगे। वोट तो देंगे दल के आधार पर, वोट दे देंगे बाबा को, बड़े वाले बाबा को, छोटे वाले बाबा को, और फिर भैया जी को, बुआ जी को और राहुल बाबा को, इन्हीं के नाम पर वोट मिलेगा। चाहे जो कर लीजिए आप दोस्तों, इस बात को मान लीजिएगा, यह प्रयोग करके देखा गया है। तो अब राजनाथ सिंह काम आए, मनोज तिवारी इनके घर गए थे जेल से आने के बाद, मनोज तिवारी ने दिलासा दिलाया होगा। भीतर के सूत्रों की माने तो एक बड़े नेता ने यह भी कहा कि औकात दिखाओ, औकात दिखा दोगे तो यह इनके समझ में आ जाएगा। तो अगर लोकसभा में मनीष अपनी औकात दिखाते हैं तो फिर विधानसभा में इनके लिए रास्ता साफ रहेगा। और यदि वहाँ के लोगों ने नकार दिया, क्योंकि अब तो एक तरफ इनका है, नुकसान करेंगे तो यह भारतीय जनता पार्टी का करेंगे, दूसरी तरफ महागठबंधन से वोट तो मिलना नहीं है। जैसी परिस्थितियां थी और जिस तरह का इनका आंदोलन था और जिस तरह की इनकी बयानबाजी थी, उधर से तो कुछ मिलना नहीं है। और इधर से अब अगर संजय जायसवाल से वहाँ के लोग नाराज होंगे तो हो सकता है कि यह इनकी बात बन जाए।
बन भी सकती है, बिगड़ भी सकती है, यह तो अतीत के गर्भ में है। फिलहाल मनीष कश्यप, असली नाम त्रिपुरारी कुमार तिवारी, मैदान में है। सामान्य परिवार का यह लड़का और भाग्य आजमा रहा है, कूदा है अपने कर्मों के आधार पर। क्या होगा यह तो समय ही बताएगा। फिलहाल मनीष कश्यप मैदान में, गठबंधन के प्रत्याशी, महागठबंधन के प्रत्याशी मदन मोहन तिवारी और भारतीय जनता पार्टी के जो संजय जायसवाल हैं, तीन बार के सांसद, वह मैदान में हैं। समय बताएगा। दोस्तों, मैं हूं ब्रजभूषण दुबे। आप सभी आत्मीय दोस्तों को जो भी देश विदेश से जुड़े हुए हैं और विशेष रूप से बिहार के मित्रों को विनम्रता के साथ हमारा सादर प्रणाम।